सब्जियों की बढ़ती कीमत आसमान को छू रही है और इस वजह से लोग अपने घर पे लौकी उगाना चाहते हैं। ये लौकी हमने अपने घर पे उगा रखी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी लौकी लगी हुई है। हम बात कर रहे हैं गोल लौकी की। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ लौकी की बेल से गर्मियों के मौसम में हम भरपूर लौकी कैसे पाएँ। आज हम दो चीज़ आपके साथ ऐसी शेयर करेंगे जिन्हें डालने से आपकी लौकी की बेल यूँ ही लगातार फल देती रहेगी। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Indian beauty garden YouTube channel पे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो गोल लौकी आप देख रहे हैं इस बेल में यूँ ही लगी हुई है। जिन लोगों ने लौकी की जो आ, बेल लगा रखी है उसमें फूल फल नहीं आ रहे हैं। काफ़ी लोगों को ये समस्या आती है कि फूल आ जाता है लेकिन वो फल बनने से पहले गिर जाता है। यदि एक फल बन भी जाता है तो वो भी गिर जाता है, क्योंकि फल छेदक बीमारी की वजह से ये सब होता है। एक आध फल बनता है वो भी गिर जाता है। ये जो लौकी की बेल है काफ़ी टीन पे फैली हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे से चल रही है। तो गर्मियों के मौसम में लौकी की बेल की आप गुड़ाई करके उसमें आप सड़ी गली गोबर की खाद प्रयोग करें। महीने में सिर्फ एक बार आपको गोबर की खाद इस्तेमाल करनी है। इसमें नाइट्रोजन होती है और नाइट्रोजन से हमारी लौकी की बेल या किसी भी पौधे में से हम इस्तेमाल करते हैं तो पौधा काफ़ी बढ़ता है। और लौकी की बेल पर आप पोषक सुपर दवा का स्प्रे कर दें तो लौकी की बेल काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगी और उसमें फूल फल बहुत आएंगे। हमने भी पोषक सुपर दवा का एक बार इस लौकी की बेल पे इस्तेमाल किया है और हमें बहुत अच्छा अपडेट मिला है। तो आप पोषक सुपर दवा का लौकी की बेल पे स्प्रे कर दें, इससे क्या है कि फूल भी नहीं ख़राब होंगे। जो फल है, जो फल छेदक बीमारी होती है तो फल छेदक बीमारी भी ख़त्म हो जाएगी। आपकी लौकी की बेल में यूं ही फूल और फल बनते रहेंगे, क्योंकि लौकी की बेल में दो तरह के फूल पाए जाते हैं, जो कि मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर। जो मेल फ्लावर होते हैं वो तो गिर जाते हैं, जो फीमेल फ्लावर होते हैं उनमें फल बनता है। गर्मियों के मौसम में लौकी की बेल में पानी की आप उचित नमी बनाए रखें। जितनी आपकी लौकी की बेल में पानी की नमी बनी रहेगी उतनी लौकी की बेल आपकी तेज़ी से ग्रोथ करती रहेगी और उसमें फल छटते रहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें छोटे-छोटे फल भी लगे हुए हैं और इसमें काफ़ी ज़्यादा फूल भी है। और देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि छोटे-छोटे जो फल हैं इस तरीके से देखिए फल बन रहे हैं। पूरी बेल पूरी फलों से भरी हुई है। गोबर खाद हम इसमें इस्तेमाल कर चुके हैं। अब इसमें हम दो चीज़ और इस्तेमाल करेंगे, वो दोनों ही गजब की चीज़ हैं जिन्हें डालने से लौकी की बेल फूलों फलों से भर जाएगी। तो आइए जान लेते हैं उनके बारे में।
यहाँ पर हमने दो चीज़ ली है और ये दोनों ही चीज़ बड़ी कमाल की हैं। सबसे पहले दोस्तों हम आपको बता दें, ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, हमने यहाँ पे छाछ ली हुई है, यानी कि बटर मिल्क। यदि आपके पास छाछ नहीं है तो आप किसी दूध वाले से आप मंगा सकते हैं, क्योंकि गांव में बहुत ज़्यादा ये होती है। और दूसरी चीज़ दोस्तों हमने जो ली है ये है Mustard cake fertilizer, जो कि सरसों खली में से ये तैयार किया जाता है। इन दोनों को मिक्स करने के बाद में इसे प्रयोग किया जाता है। तो इन दोनों का काम ये है कि ये जो लौकी की बेल है वो तेज़ी से बढ़ेगी, फूल फल को नहीं गिरने देगी, जितने भी फूल आएंगे वो फल में बदलेंगे। तो लौकी की बेल में बड़े साइज के भी फल आते हैं। तो हमने ये दोनों चीज़ ली है यहाँ पे। तो जो हमारा बटर मिल्क है उसे हम Mustard cake fertilizer में हम इसे डाल लेंगे, क्योंकि Mustard cake fertilizer हमने आठ दिन पहले बनाया था। आठ दिन से ज़्यादा इसे नहीं रख सकते Mustard cake fertilizer को, क्योंकि इसमें से बदबू आने लगती है। तो आठ दिन से अगर ऊपर हो जाएंगे, जैसे कि दस या पंद्रह दिन हो जाएंगे, तो इसमें से बदबू आने लगेगी। तो आप चौबीस घंटे के बाद में आठ दिन तक इसे यूज कर सकते हैं। ये दोनों हमने देखिए मिक्स कर लिए हैं। जो लौकी की बेल हमने लगा रखी है इनमें मैं डाले देता हूँ। तो इस तरीके से आप अपनी लौकी की बेल से फल पा सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये जानकारी अवश्य पसंद आई होगी। दोस्तों अभी तक आपने हमारा channel Indian beauty garden YouTube channel subscribe नहीं किया है तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों आपसे अगली वीडियो में फिर से मुलाकात होगी किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.